दोस्तों, आज हम शेयर कर रहे हैं काले चने की दो रेसिपी। दोनों ही रेसिपी एकदम लाजवाब है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा क्योंकि दूसरी रेसिपी एकदम यूनिक है जो आपने पहले कभी नहीं बनाई होगी। इसके लिए हमने 300 ग्राम काले चने को 6-7 घंटे भिगो कर ली है। चने अच्छे से फूल गए हैं, इनको हमने 2-3 बार पानी से धुल लिया है। इनको हम प्रेशर कुकर में डाल देते हैं और साथ में डाल देते हैं 1 चम्मच नमक। अब हम इसमें पानी डालेंगे, ज़्यादा नहीं डालेंगे, इतना कि पानी चने के लेवल में रहे। अब ढक्कन लगाकर एक सीटी आने तक उबाल लेंगे। चने को हम उबलने के लिए रख देते हैं और जब तक चने उबलेंगे तब तक हम मसाले तैयार कर लेते हैं। इसके लिए हमने लिया है 1 इंच अदरक के टुकड़े, 4 हरी मिर्च, 5-6 लहसुन की कलियां और एक छोटे साइज का प्याज। इन सभी को हम मिक्सर जार में डाल देते हैं और अब हम इनको पीस लेंगे। तो इसमें हमने 1 चम्मच पानी डालकर पेस्ट बना लिया है और इनको हमने बाउल में निकाल लिया है। अब हम एक बाउल लेंगे और बाउल में हम लेंगे आधा कप बेसन और आधा कप चावल का आटा। इसमें कुछ मसाले डालेंगे। तो हम इसमें डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच जीरा, 1 चम्मच आमचूर पाउडर और आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, 1 चम्मच नमक और 2 पिंच हींग ऐड करेंगे। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चावल के आटे की जगह अरारोट या कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं। और ये सारी तैयारियां हमने पहली रेसिपी के लिए की है, तो इनको हम एक तरफ रख देते हैं और चटनी वाला बाउल ले लेते हैं। और ये देखिए दोस्तों, चने उबल गए हैं। एक सीटी आने के बाद हमने प्रेशर निकालकर चनों को पानी से छान लिया है। और देखिए चनों से भाप निकल रहा है, चने गरम-गरम ही लेना है हमें। और देखिए दूसरी रेसिपी के लिए हमने उबले हुए चने से आधा कप चने को अलग रख लिया है। अब इन चनों को पेस्ट के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे और सभी को मिलाने के बाद हम इसमें ये मसाले वाला बेसन डालेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इनको मिला लेंगे। इस तरह से बेसन एक जगह इकट्ठे नहीं होंगे और चनों पे कोट होते जाएंगे। तो इस तरह करके हम सारे बेसन चनों के ऊपर डाल देंगे। इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि चने गर्म है और इनसे भाप निकल रहा है। इसी भाप से चने मसालों से अच्छे से कोट हो जाएंगे। तो इन्हें 5 मिनट रेस्ट के लिए रख देते हैं। तब तक हम दूसरी रेसिपी तैयार कर लेते हैं। तो बाउल में हमने जो चने लिए थे ना, उसमें हम डाल रहे हैं अरारोट। तो हमने 2 चम्मच अरारोट डाला है इसमें। इसकी जगह मैदा या कॉर्नफ्लोर ले सकते हैं। मिलाकर इन्हें साइड में रख देंगे। इधर देखिए भाप से गीले होकर मसाले चने पर अच्छे से कोट हो गए हैं। इधर हमने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। तेल अच्छा गरम हो गया है तो हम इसमें ये चने डाल देंगे। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे और हाई फ्लेम पर ही हम इन चनों को तलेंगे।
इन्हें डालने के तुरंत बाद हम इन्हें नहीं चलाएंगे, नहीं तो मसाले अलग हो जाएंगे। दो तीन मिनट बाद हम इन्हें पलटे से हल्के हाथों से चलाएंगे। चनों को हमने बिना सुखाए लिया है, तो इन चनों को फ्राई होने में आठ से दस मिनट का समय लग जाता है। तो देखिए दस मिनट हो गए हैं, चने करारे हो गए हैं। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे। आवाज़ सुनिए आप इनकी, बहुत ही करारे और चटपटे बनते हैं। थोड़ा और चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं चाट मसाला पाउडर। इनको अच्छे से मिला लेते हैं। इन चनों को आप एयर टाइट डब्बे में भरकर एक महीने तक स्टोर करके रख सकते हैं। एक बार आप इन्हें बनाकर खा लेंगे ना, तो आपको इसके आगे बाज़ार वाले नमकीन और स्नैक्स फीके लगेंगे। तो चलिए चलते हैं दूसरी रेसिपी बनाने। तो ये हमने जो चने मैरिनेट करके रखा था ना अरारोट में, उन्हें हम तल लेंगे। तो देखिए ये चने कुछ इस तरह के हुए हैं, बीच से फट गए हैं और ऊपर से क्रिस्प और अंदर से सॉफ्ट है। इन्हें हमने दो तीन मिनट ही फ्राई किया है। अब कढ़ाई में हमने एक चम्मच तेल डाला है। तेल गरम हो गया है तो हम इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। तो ये मैंने लिया है आधा शिमला मिर्च, आधा प्याज, आधा टमाटर और एक हरी मिर्च। मिर्च को बारीक काटा है और सब्जियों को पतला पतला लंबा लंबा। इनको हमने कढ़ाई में डाल दिया है। अब इन सब्जियों को हम दो मिनट तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर भूनेंगे। सब्जियों को सॉफ्ट नहीं करना है, इस रेसिपी में करारे ही ये अच्छे लगते हैं। तो बस अब हम इसमें एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रहे हैं और इनका कच्चा फ्लेवर निकलने तक भून ले रहे हैं। एक मिनट भुनने के बाद गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसमें हम डालेंगे एक चम्मच टोमेटो सॉस, आधा छोटा चम्मच सोया सॉस और आधा छोटा चम्मच विनेगर। अब हमने चने वाले बाउल में दो चम्मच पानी में एक चम्मच अरारोट घोल कर ली है, इसे डाल देंगे और दो मिनट तक इनको पका लेंगे। दो मिनट पकने के बाद हम इसमें एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चौथाई चम्मच नमक डाल रहे हैं। ध्यान रखिएगा सॉस में भी नमक होता है। मैं इस रेसिपी को बहुत कम मात्रा में बना रही हूँ, इसलिए सभी चीज़ें मैंने बहुत कम कम डाली है, आप अपने हिसाब से डालिएगा। आधा कप हमने इसमें पानी डाला है। उबाल आने देंगे इसमें और उबाल आने पर हम ये भुने हुए चने डाल देंगे। अब हम गैस बंद कर देंगे और चनों को मिक्स करने के बाद हम इन्हें सर्व करेंगे। तो ये हमारा तैयार हो गया chana manchurian. ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं, एक बार बनाकर ज़रूर देखिएगा। और दोनों रेसिपीज़ में से कौन सी रेसिपी ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो एक लाइक कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर करना ना भूलिएगा।
और हाँ।
हाँ, चैनल पर नए हो तो रोज़ नई नई इनोवेटिव रेसिपी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।